Hello friend, welcome to my channel. Astin का design बनाने के लिए 11 इंच लंबा हमने आस्तीन का कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई एक साइड से हमने सात इंच ली है। अब हमें आस्तीन के कपड़े को बीच में से दो भागों में कट कर लेना है। बीच में से दो भागों में कट करने के बाद अब हमें design को तैयार करने के लिए एक इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की चौड़ाई एक इंच है। इस कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ किनारे की साइड में लगाएंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। हमें कपड़े को यहाँ से अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करना है और ऊपर की साइड से एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है, किनारे के साइड में हमारा हल्का सा दूसरे कलर का कपड़ा दिखना चाहिए। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। इस तरीके से आप अपने आस्तीन के design में मार्केट जैसा पाइपिंग इजीली तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आस्तीन के दूसरे टुकड़े में भी हमने पतली पाइपिंग बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है, जिसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच ली है। कपड़े को हम दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। कपड़े के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमने चौड़ी पट्टी बनाकर तैयार कर ली है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के लिए हम साढ़े तीन इंच की लंबाई नापेंगे और यहाँ से कट कर लेंगे। ये देखिए, साढ़े तीन इंच की लंबाई पे यहाँ से कट कर लेना है। सेम साइज का हमें ऐसी ढेर सारी चौड़ी पट्टी की कटिंग कर लेनी है। ऐसी ढेर सारी चौड़ी पट्टी की कटिंग करने के बाद अब हम design को तैयार करने के लिए एक पतला सा लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की चौड़ाई एक इंच दो पॉइंट है। इसे दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करके हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमने पतली सी चौड़ी पट्टी बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें एक लंबा सा चौड़ा सा कागज़ लेना है। कागज़ की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। वैसे कागज़ की लंबाई हमने आस्तीन की लंबाई के बराबर ली है और इसकी चौड़ाई हमने चार इंच ली है।
कागज़ के ऊपर हम चौड़ी पट्टी को ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। एक के बाद एक सारे चौड़ी पट्टी को हम लगाते जाएंगे, सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब जो हमारा ये पतला वाला चौड़ी पट्टी है, इसे हमें बीच में ऐसे लगाना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को कट कर लेंगे। अब हमें चौड़ी पट्टी को ऐसे फोल्ड करना है। एक एक चौड़ी पट्टी का गैप छोड़ते हुए हमें चौड़ी पट्टी को ऐसे फोल्ड करना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, चौड़ी पट्टी को फोल्ड करके कागज़ के एक साइड में हमने ऐसे सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हम दूसरे साइड में चौड़ी पट्टी को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा design को ऐसे कट कर लेंगे। दूसरे साइड से भी हमें एक्स्ट्रा design को कट कर लेना है। अब हमें इस design में Astin के कपड़े को ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, design के किनारे के साइड में Astin के कपड़े को हम ऐसे लगाएंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और design के दूसरे साइड में हम Astin के कपड़े को ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए, दूसरे साइड में ऐसे ज्वाइंट करते हुए एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, ऊपर की साइड में हमने चौड़ी पट्टी की इस design को बनाकर तैयार कर लिया है। अब हमें नीचे की साइड का design बनाना है, तो उसके लिए हमने दो कलर का कपड़ा लिया है जिसकी चौड़ाई ढाई इंच है। दोनों कपड़े को हमें ऐसे ज्वाइंट करना है और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम इस कपड़े की कटिंग करेंगे। कटिंग करने के लिए हमें इसकी चौड़ाई नापनी है। तो ये देखिए, यहाँ से हम ऐसे चौड़ाई नापेंगे। चार इंच की चौड़ाई नापकर यहाँ से हमें कपड़े को कट कर लेना है।
सेम साइज़ का हम ऐसी छः सात कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए हमने ऐसी छः सात कटिंग कर ली है। अब हम सारे कपड़े को ऐसे ओपन करेंगे और इसे अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। ऐसे इस्त्री करने के बाद अब हमें चकोर शेप में कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों चार इंच है। इस कपड़े को कोने की साइड से हम ऐसे रोलिंग करेंगे। ये देखिए ऐसे हमें रोलिंग करना है। फिर यहाँ से हमें कपड़े को फोल्ड करना है। अब हम इसके ऊपर यहाँ पर सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाकर कपड़े को अच्छे से लॉक कर लेना है। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड हमें ऐसी छः design बनाकर तैयार कर लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और रोज़ाना एक नई design की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ये देखिए फ्रेंड, हमने ऐसी छः design बनाकर तैयार कर ली है। अब जो हमारा दो कलर का ये कपड़ा है, इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर रोलिंग वाले design को यहाँ बीच में लगाकर कपड़े को एक साइड से फोल्ड करके इसके किनारे की साइड में सिलाई चला देंगे। इस तरीके से आप इस design को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे और design को बीच में ऐसे लगाकर किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए सारे design को फोल्ड करके हमने तैयार कर लिया है इस design को। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, एक के बाद एक सारे design को ऐसे ज्वाइंट करना है एक दूसरे में। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी सारे design को ज्वाइंट करना है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे की साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लिया है। अब हम design को तैयार करने के लिए एक लंबा सा कपड़ा लेंगे जिसकी चौड़ाई ढाई इंच है। इस कपड़े के ऊपर हम design को ऐसे लगाएंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। design के ऊपर सिलाई चलाने के बाद यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे और धागे को भी। अब हमें कपड़े को सीधा करना है और इसे design के ऊपर हमें फोल्ड करके ऐसे लगाना है। अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें, फोल्ड किया हुआ कपड़ा कहीं चौड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए, एक बराबर में होना चाहिए, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं।
अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। दूसरी साइड से भी एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। अब हम इस डिज़ाइन को Astin के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा Astin का कपड़ा। Astin के कपड़े में इस डिज़ाइन को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। इसे अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हम इसके ऊपर यहाँ से सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाते समय हमें design को टाइटली खींचना है और इसके ऊपर अच्छे से हमें सिलाई चला देना है। design को ऐसे ज्वाइंट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, इस design को Astin के कपड़े में ज्वाइंट करने के बाद हमारा design और भी सुंदर लग रहा है। इस तरीके से आप इस design को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, इस design में हमें मार्केट वाले बटन को ज्वाइंट करना है। तो उसके लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक कर देना है। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। सुई धागा के मदद से या फैब्रिक ग्लू की मदद से design में यहाँ पर हम ऐसे बटन लगा लेंगे। अब हमें design के पीछे की साइड से सारे कागज़ को अच्छे से निकाल लेना है। कागज़ को निकालने के बाद हमारा design कंप्लीट हो चला है। तो फ्रेंड, आपको ये design कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.